दोस्तों नमस्कार, जय हिंद। sainikmantra परिवार में आप सभी का फिर एक बार स्वागत है। दोस्तों केंद्रीय कर्मचारियों के पेंशन को लेकर एक बहुत बड़ी न्यूज़ है जिसके बारे में हम सभी को पता होना चाहिए। जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, अगर कोई केंद्रीय कर्मचारी नेशनल पेंशन स्कीम और ओल्ड पेंशन स्कीम में से किसी का चयन नहीं करता है तो सर्विस के पहले पंद्रह सालों के लिए पुरानी पेंशन का लाभ अपने आप मिल जाएगा। उसके बाद उसे डिफ़ॉल्ट एनपीएस की सुविधा मिल जाएगी। दोस्तों ये खबर एनपीएस सिस्टम और ऑल पेंशन सिस्टम के बारे में है। हमारे पैरामिलिट्री के भाइयों के लिए तो ये महत्वपूर्ण है ही, लेकिन मिलिट्री के भाइयों के लिए भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि, कि हमने पिछली बार बताया था एक वीडियो के माध्यम से कि अब आर्मी के लिए भी एनपीएस की सिफारिश हो चुकी है, तो इन सब के बारे में जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। आइए आगे देखते हैं। पेंशन से जुड़े नियमों को लेकर केंद्रीय कर्मचारियों के लिए एक बड़ा अपडेट सामने आया है। यह नियम है नेशनल पेंशन स्कीम और ओल्ड पेंशन स्कीम में से किसी एक ऑप्शन को चुनने का नियम। वास्तव में सीसीएस रूल्स 2021 के नियम 10 के अनुसार नेशनल पेंशन स्कीम के अंडर आने वाले केंद्र सरकार के कर्मचारियों को अब अपनी मृत्यु से पहले पुरानी पेंशन स्कीम और नेशनल पेंशन स्कीम के तहत जमा पेंशन कॉर्प्स का फायदा चुनने का ऑप्शन मिलेगा। इस योजना का लाभ वो परिवार नहीं ले सकेगा जिसका सदस्य मर चुका है। अगर कोई कर्मचारी इनमें से किसी ऑप्शन को अडॉप्ट नहीं करता है तो नौकरी के पहले पंद्रह वर्षों के लिए पुरानी पेंशन स्कीम के तहत लाभ दिया जाएगा। उसके बाद नेशनल पेंशन स्कीम का लाभ डिफॉल्ट रूप से मिल जाएगा। आपको बता दें कि पुरानी पेंशन योजना का डिफॉल्ट ऑप्शन मार्च 2024 तक पहले से ही दिया हुआ है, भले कि कर्मचारी 15 साल की नौकरी पूरी कर चुका हो। सीसीएस रूल्स 2021 को 30 मार्च 2021 की गजट नोटिफिकेशन के जरिए नोटिफाई किया गया है, जिसमें कहा गया है कि एनपीएस के अंडर में आने वाले सभी कर्मचारी गवर्नमेंट जॉब में आने के समय नेशनल पेंशन स्कीम का लाभ पाने के लिए फॉर्म वन में एक ऑप्शन का चूज करेंगे। इसके अलावा केंद्रीय सिविल सेवा पेंशन नियम 1972 या केंद्रीय सिविल सेवा असाधारण पेंशन नियम 1939 के तहत उनकी मृत्यु या अक्षमता के कारण बोर्डिंग या छंटनी पर रिटायर्ड होने की स्थिति में लाभ लिया जा सकेगा। नियम के अनुसार सरकारी कर्मचारी जो पहले से ही सरकारी जॉब में है और एनपीएस के अंडर में है, उन्हें भी जल्दी ही फॉर्म टू में इस तरह के ऑप्शन का यूज करना होगा।
Director general of health service की ओर से 9 जून को एक ऑफिस मेमोरेंडम जारी हुआ है, जिसमें कहा गया है कि जो कर्मचारी पहले से ही सरकारी नौकरी में हैं और एनपीएस के तहत कवर्ड है, उन्हें भी फॉर्म टू में परिवार की डिटेल जानकारी देनी होगी। यह सेंट्रल रिकॉर्ड में रखने की ज़रूरी है। Director general of health service ने सभी को 11 जून तक इस संबंध में अपना ऑप्शन संबंधित डिवीजन में बताने के लिए कहा था। सीसीएस पेंशन नियम 1972 के तहत पारिवारिक पेंशन सरकारी कर्मचारी द्वारा इस्तेमाल किए गए ऑप्शन के अनुसार या डिफ़ॉल्ट ऑप्शन का किसी कर्मचारी ने एनपीएस का ऑप्शन चुना है तो परिवार को एनपीएस के तहत उसकी एक्युमुलेटेड पेंशन वेल्थ से लाभ मिलेगा, जिसके तहत death gratuity, living encashment, CGEG ISA से लाभ, सीजीएचएस की सुविधाएं और केंद्र सरकार के कर्मचारियों को सातवें वेतन आयोग की सिफारिशों के मुताबिक सैलरी का भुगतान शामिल है। तो दोस्तों, ये थी पूरी खबर। इस खबर के मुताबिक अब केंद्रीय कर्मचारियों को अपनी मृत्यु से पहले नेशनल पेंशन सिस्टम या ओल्ड पेंशन सिस्टम में से कोई एक ऑप्शन का चूज करना होगा, ताकि उनको मिलने वाले लाभ उसी प्रकार से आगे मिलते रहेंगे। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए और ऑल के बटन को प्रेस कर लीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही। बाकी हंसते रहिए, खुश रहिए, मस्त रहिए। नमस्कार, जय हिंद।